अंटार्कटिका बर्फ और बर्फ का एक महाद्वीब है। ये प्रित्वी का सबसे ठंडा, सबसे शुष्क और सबसे तेज हवाओं वाला स्थान है। ये बहुत बड़ा और खूबसूरत है। यहां की बर्फ की चादरें और ग्लेशिर अद्वितिये हैं, जो इसे एक अद अंटार्कटिका के किनारे पर बर्फ की एक विशाल चादर है। ये चादरें समुद्र में तैरती हैं और विशाल बर्फ की दीवारें बनाती है। ये रॉस आइस शेल्फ है। ये दुनिया की सबसे बड़ी बर्फ की चादरों में से एक है, जो लगभग 487,000 वर्ग किल बर्फ की चादरें समुद्र के ऊपर तैरती हैं और एक अद्वितिये पारिस्थितिकी तंत्र का निर्मान करती है। रॉस आइस शेल्फ अंटार्कटिका का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। ये बर्फ की चादरें अंटार्कटिका के जलवायू और पारिस्थि प्रिथवी के जलवायू संतुलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये लगभग फ्रांस के आउफर का है। एक विशाल बर्फ के टुकडे की कलपना करो। ये इतना बड़ा है। दिरे समुद्र की ओर बहती है। बर्फ समुद्र में धोफलती है। ओन से आइस शेल्फ बनता है। रॉस आइस शेल्फ लगातार बी रैच रहा है। ग्लेशियर ओन में बहते हैं। ग्लेशियर बर्फ की नदियों की तरह हैवते हैं। वे जमीन पर धीरे धीरे चलते हैं। ग्लेशियर शेल्फ में और बर्फ डालते हैं। आइस शेल्फ भी बर्फ खो देता है। आइस शेल्फ एक महत्वपूर्ण भूमी का निभाता है। ये ग्लेशियर्सों को पीछे रखते हुए एक विशाल बांध की तरह ओफम करता है। आइस शेल्फ के बिना ग्लेशियर्स समुद्र में तेजी से फ्लोग। उनसे समुद्र का स्तर बायेच को। रॉस आइस शेल अन्टार्कटिका की स्थिर्ता के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। भाग 6. रॉस सागर एक अनोखा एंवायर्मेंट। रॉस आइस शेल्फ रॉस सागर पर तेरता है। रॉस सागर अन्टार्कटिका में एक गैवरी खाड़ी है। ये प्रिथ्वी पर सबसे प्राचीन इन्वायर्मेंटों में से एक है। पानी बहुत कोलडा और खारा है। रॉस सागर साल के इस रिमाइंडर आतर समय बर्फ से ढखा रहता है। ये एक कठोर लेकिन सुन्दर वातावरण है। भाग साथ रॉस सागर में लाइफ। ठंड के बावजूद रॉस सागर जीवन स भरपूर है। ये कई तरह के सै जानवरों का घर है। पैंग्वीन, सील और भेल सभी इटांग रहते हैं। वे जीवित रहने के लिए बर्फ और समुद्र पर निर्भर हैं। ये जानवर इस चरम वातावरण में जीवित रहने के लिए अनुकूलित हो गए है। भाग प्रणालियों का अध्यान करते हैं। वे समझना चाहते हैं कि यह पारिलोकेटेड की तंत्र कैसे ओफम करता है। उनका शोध हमें जलवायू और निवर्तन के प्रभावों को समझने में मदद करता है। समुद्री धाराओं को प्रभावित करता है। रॉस आइस शेल्फ से निकलने वाला ठंडा पानी समुद्री धाराओं को नियंत्रित करता है। जो बदले में दुनिया भर के मौसम और जलवायू को प्रभावित करता है। यह प्रित्वी की जलवायू को भी प्रभावित क तो ये समुद्र के स्तर में वृध्धि का कारण बन सकती है, जिससे तटीय क्षेत्रों में बाढ़ का खत्रा बढ़ जाता है। हमें रॉस आइस शेल्फ की रक्षा करने की जरूरत है। वैज्ञानिक और शोधुकर्ता इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं, ताकि इसके संरक्षन और सुरक्षा के उपाय कोजे जा सकती है। यह हमारे ग्रह की प्रणाली का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। रॉस आइस शेल्फ का संरक्षन न केवल अंटार्कटिका के लिए बल्कि पूरे विश्व के लिए आवश्यक है। इसके बिना हमारी जलवायू और समुद्री प्रणालियां असंतुलित हो सकती हैं, जिससे वैश्विक स्तर पर गंभीर परिणाम हो सकते हैं। भाग 10. रॉस आइस शेल्फ का भविश्य ये विशाल बर्फीला क्षेत्र, जो अंटार्कटिका के पश्चिमी हिस्से में स्थित है, हमारे ग्रह के सबसे महत्वपूर्ण और समवेदन शील पारिस्थितिक तंत्रों में से एक है। निशकर्ष, रॉस आइस शेल्फ का भविश्य ये बर्फीला क्षेत्र न केवल अपने अद्वितिय प्राकृतिक सौंदर्य के लिए जाना जाता है, बलकि ये वैश्विक जलवायू प्रणाली में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। रॉस आइस शेल्फ एक शानदार और महत्वपूर्ण जगा है। इसकी बर्फ की मोटी परतें और जटिल सनरचनाएं हमें प्रकृती की अद्वितियता और उसकी शक्ती की याद दिलाती है। यह प्रकृती की शक्ती और सुंदर्ता की याद दिलाता है। यहां की वन्यजीव विविधिता जैसे की पैंग्विन और सील इसक्षेतर की पारिस्थितिकी का महत्वपुर्ण हिस्सा है। इसकी रक्षा के लिए हमें हर संभव प्रयास करना चाहिए। यह प्रक्रिया न केवल इसक्षेत्र के पारिस्थिति की तंत्र को प्रभावित कर रही है, बलकि वैश्विक समुद्र स्तर में व्रिद्ध का भी कारण बन रही है। इसके ग्रह के लिए गंभीर परिणाम हो सकती है। यदि रॉस आइस शेल्फ पूरी तरह से पिखल जाता है, तो इससे समुद्र स्तर में कई मीटर की व्रिद्धी हो सकती है। जिसे तटियक शेत्रों में बाढ़ और अन्य आपदाएं हो सकती है। जलवायू परिवर्तन पर अपोप्रभाव को कम करने के लिए हमें अभी कारवाई करने चाहिए। वैज्यानिक और नीती निर्माता इस मुद्दे पर गंभीरता से विचार कर रहे हैं, लेकिन हमें भी अपनी भूमिका निभानी होगी। रॉस आई शेल्फ और वास्तव में ग्रह का भाग्य इस पर निर्भर करता है। हमें अपने ग्रह की सुरक्षा के लिए एक जुट होकर काम करना होगा, ताकि आने वाली पीडियों के लिए ये अद्वितिये और महत्वपूर्ण क्षेत्र सुरक्षित रह सके।